चलाक महिला एक दिन एक अवरत गोल्फ खेर रही थी जब उसने बाल को हिट किया तो वो जंगल में चली गई जब वो बाल को खोजने गई तो उसने एक मेधक मिला जो जाल में फसा हुआ था मेधक ने उससे कहा अगर तुम मुझे इसे अजाद कर दोगी तो मैं तुमें तीन बर्दान दोंगा मेला ने उससे अजाद कर दिया मेडक ने कहा धन्यवाद लेकिन तीन परदानों में मेरी एक सर्थ है जो तुम माँगोगे तुम्हारे पती को उससे दस गुना मिलेगा मेला ने कहा ठीक है उसने पहला परदान मांगा कि मैं संसार की सबसे खोब सूरत इस्त्री बनना चाहती हूँ मेडक ने उससे चिताया क्या तुम्हें पता है कि ये बरदान तुम्हारे पती को संसार का सबसे सुन्दर ब्यक्ति बना देगा मेला बोली दैस्ट ओके क्योंकि मैं संसार की सबसे खुब सूरत इस्त्री बन जाओंगी और वो मुझे यी देखेंगे मेडक ने कहा तथास तुम्हें अपने दूसरे वरदान में उसने कहा कि मैं संसार की सबसे धनी महिला बनना चाहती हूँ मेडक ने कहा यह तुम्हारे पती को विश्व का सबसे धनी पूरुष बना देगा और वो तुमसे दसगुना पैसे वाला हूँगा मेडक ने कहा कोई बात नहीं मेरा सब कुछ उसका है और उसका सब कुछ मेरा है मेडक ने कहा तथास तो जब मेडक की अंतिम बर्दान के लिए कहा तो उसने अपने लिए एक हलका सा हाट अटेक मांगा मोरल अब स्टोरी महिला महिलाएं बुद्धिमान होती है उस उन से बच के रहे महिलाएं पाठको के निवेदक है आगे ना पढ़े आपके लिए जो यहीं खत्म हो गया है यहीं रुक जाईए और अच्छा महसूस करे पूरुस पाठक क्रेपिया आगे पढ़े उसकी पती को उससे दस गुना हलका हाट अटेक आया मोरल आपदय स्टोरी महिला सोचती है कि वास्तों में बुद्धिमान है उन्हें एसा सोचने दो क्या फर्क पड़ता है दोस्तों कहानी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक और सस्क्राइब जरूर करना कर दोस्तों को जरूर करना